नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 30 मार्च मंगलवार शाम सवा चार बजे जोधपुर जिले की बड़ी खबरें। होली पर्व पर कोरोना ने गत दो दिनों में 314 जनों को चपेट में ले लिया। धुलंडी पर्व पर सोमवार को 142 नए संक्रमित सामने आए। कोरोना की बढ़ती संख्या ने प्रशासन के चेहरे पर चिंता की लकीरें खींच दी हैं। आपको बता दें कि मार्च में अभी तक 1315 रोगी संक्रमित हो चुके हैं और 11 की मौत हो चुकी है। देश भर में कोरोना वायरस की दूसरे लहर के फैलने की आशंका के बीच सूर्य नगरी में सोमवार को रंगों का त्योहार होली धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान लोगों ने जमकर रंग और गुलाल उड़ाया। चारों तरफ रंग और गुलाल उड़ता नजर आया। हालांकि इस दौरान शहर में पुलिस का सख्त पहरा रहा, लेकिन कोरोना पर होली की खुशी भारी पड़ती नजर आई। होली पर हुड़दंगियों से निपटने के लिए जगह जगह पुलिस बल तैनात रहा। हर चौराहे व गली नुक्कड़ पर पुलिस के जवान तैनात रहे। कईयों को पुलिस ने पकड़ा, लेकिन बाद में हिदायत देकर छोड़ भी दिया। शराब पीकर वाहन चलाने वालों से पुलिस ने सख्ती से निपटा। पुलिस हर चौराहा और सड़क पर गश्त करती नजर आई ताकि किसी प्रकार की अनहोनी की घटना न हो। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने आखिरकार फोन टैपिंग मामले में चुप्पी तोड़ते हुए कहा कि ये निजता पर हमला है। जोधपुर पत्रकारों से बातचीत करते हुए एफआईआर दर्ज कराने को लेकर मंत्री शेखावत ने खुद की नैतिकता और चरित्र हनन का कांग्रेस पर आरोप मढ़ते हुए कहा कि राजस्थान सरकार, उसके मुखिया, नेतागण और अधिकारी मिलकर राज्य में अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए टेलीफोन टैपिंग का षड्यंत्र करते हैं। केंद्रीय मंत्री एवं जोधपुर सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत मंडोर खास के छह सौ उनतीसवें राव महोत्सव में अपने मित्रों के साथ शामिल हुए। शेखावत ने मंडोर उद्यान के मुख्य द्वार के पास पहुंचकर रावजी के गेर का स्वागत किया। के साथ लूर व फागुन के गीत गाए। इस्कॉन जोधपुर श्री श्री राधा गोविंद जी मंदिर तनावड़ा में चैतन्य महाप्रभु का आविर्भाव दिवस, गौर पूर्णिमा का उत्सव एवं धुलंडी महोत्सव धूमधाम से ऑनलाइन मनाया गया। मंदिर अध्यक्ष सुंदरलाल ने बताया कि भगवान श्री श्री राधा गोविंद जी को विशेष फूलों से बने रंगों से श्रृंगार किया गया। भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु का आविर्भाव दिवस मनाया गया। इसमें भगवान का दूध, दही, घी, शहद और फलों के रस इत्यादि से महाभिषेक किया गया। जोधपुर के सांसद एवं केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत होली के पावन अवसर पर जोधपुर में ही रहे। होली के दिन रामा श्यामा करने के लिए जोधपुर संसदीय क्षेत्र के सभी स्थानों से लोग अजीत कॉलोनी स्थित निवास पहुंचे। शेखावत ने परिवार एवं मित्रों के साथ गुलाल अबीर और फूलों से होली खेली। जोधपुर प्रवास के बाद शेखावत मंगलवार को राजसमंद के लिए रवाना हो गए। गूगल सोसाइटी एवं मयूर सेवा समिति की ओर से जोधपुर के चौपासनी हाउसिंग बोर्ड के 16 सेक्टर स्थित बड़ा गणेश मंदिर में फागोत्सव आयोजित किया गया। कार्यक्रम में फगला घुड़ला कमेटी, सिटी पुलिस एवं जोधपुर के प्रमुख कलाकारों ने अपने गायन से जनता को झूमने पर मजबूर कर दिया।
जोधपुर के कमला नेहरू स्थित Mai Khadija hospital and research centre द्वारा एक निःशुल्क मेडिकल कैंप का आयोजन किया गया। कैंप में विभिन्न बीमारियों के करीब 215 मरीज लाभान्वित हुए। सभी को निःशुल्क दवाइयां, शुगर, ईसीजी और बीपी सहित सभी जांच फ्री उपलब्ध करवाई गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।